आप सुन रहे हैं कहानी बेंतिहा सफर इश्क का भाग नौ ऐसी पार्टी खत्म नहीं होती बलकि खत्म कर दी जाती है वोकि सभी अपने अपने सुरूर में डूबे रहते हैं भूमी घरेलू पार्टी में मौजूद तो होती थी पर बहुत देड़ तक वे भी नहीं रुकती थी वे खुद एक बहुत बड़े सम्मानित व्यवसाई की कलौती बेटी थी वे इस घर से अलग उसके घर का महौल था उसके पिता बिजनस के साथ सतकर्म में भी गहरी दिलचस्पी रखते थे उनके घर से कभी कोई खाली हाथ नहीं कया गही कारण था कि भूमी में भी इसी तरह के संसकार थे और वे अपनी समझदारी की उम्र से ही अपने पिता के साथ, उनके वेवसाई के साथ-साथ जरूत मंदो की मदद के कारे में भी उनका सहीयोग करती थी पर इस घर का राग कुछ अलग ही था यहां आकाश अपने पिता की छाया बनता उनके जैसा ही था जिसके लिए पैसे से बढ़ कर कोई उनका भगवान नहीं था यह सब भूमी को अंतरस तोड़ देता फिर भी उसके संसकार ऐसे थे कि पती संग आत्मिता ना होने पे भी उसका घर वे पूरी श्रधा से समालती थी अकाश का कोई भी काम होई से छिपा नहीं था वे अच्छे से जानती थी कि अकाश बहस करने के वज़ाए वे खुद को बहार की दुनिया में वेस्तदार रखना सही है और घर पर उसकी दुनिया च्छेच था पार्टी के बाद भूमी और अकाश एक साथ अपने कमरे में प्रवेश करते जो सब लोगों की नजर में एक कमरा होता पर अंदर जाते वे दो हिस्सों में बढ़ जाता उनकी मन की तरह है जहां वे दूसरे से बिना किसी संपर के अपनी अपनी दुनिया में मगने रहते सालों भीट गए उनका आपस में किसी भी तरह का कोई संपर किये पर उसे भूमी ने कभी बाहर साहिर नहीं होने दिया वेकि मैं चानती थी कि इस बात का फर छितिज के नन्य मन पर पुड़ा कर सकता था चाचो उठो ना उठो ना चाचो नन्य छितिज अरून के बगल में बैठा उसे उठाने के लिए लगातार उसे जचोर रहा था चाचो उठो ना मैं हूँ चाचो उठो ना मैं हूँ चाचो मुझे तंग मत कर कहते वे अरून ने करवट बदल ली चाचो अगर आप अप भी नहीं उठे न तो फिर मैं आपसे नराज हो जोगा और फिर मैं कभी अपसे पात नहीं करूँगा छितिज ने बड़ी मासूमियत से कहा कुछ देड़ तरुन चुपचाप शान लेता रहा फिर अन्मने ढंग से उठके उसके सामने बैठते वे कहता है अच्छा, तो छितिज अपने चाचों से नराज भी हो सकता है जो चाचों मैं आपसे पात ही नहीं करता गाल फुलाते हुए छितिज अरोड से दूर सरग गया ओफो, अच्छा, बाबा छितिज महराज, और माफ़ी कर दो और मुस्कराते हुए छितिज की दरब जुगते हुए अपने कान पकड़ता हुआ कहता है माफ़ी कर दो, देखो, मैंने कान ने पकड़ लिये अब क्या उठक बैटक भी लगाऊ इस पर हाथ बांदे, छितिज दूसरी और मुझ घुमा लेता है तो अरोड थोड़ा और उसकी और सरक आता है तो आप यह नहीं मानोगे लगता है थर्ट गिग्री अपना नहीं पड़ेगी कहता हुआ अरोड छोट मोट का हवा में अपनी आस्तीन उपर करता हुआ कहता है तो हमला? अरोड चितिज की और जुकता हुआ उसे गुद्गुदी करने लगा तो चितिज ननी कली के भादी खिल खिला कर हस पड़ता है चाच्चु छोड़ो नहीं चाच्चु मैं में नाच नहीं हूँ हसता हुआ चितिज अरोड की गोद में जाकर बैठ जाता है अच्चा अब जल्दी से पता हो कि तुमने अपने चाचो को इतनी सुभा सुभा क्यों जगाया आज में ले स्कूल ने पैरेंट्स मीटिंग है तो आपको चमना है पर मैं ही क्यों? टीचर शिकायत करने वाली है क्या? नहीं चाचो मुझे तो इस बार अपने सारे यूनिट टेस्ट में ना एक ग्रेट मिला है पर किसी के पास मेरे टाइम ही नहीं है तो मैं किसी अपना टेस्ट बुक दिखाऊं चाचो? उस मासूम चहरे पर वो दासी छा जाती है अरे तो कोई बात नहीं मेरे पास अपने प्रेफ छितिश के लिए टाइम ही टाइम है तो चलो ज़रा मस्कुराओ? यस, ताट्स लाइक माइ कुट बॉइ जो जल्दी से तयार हो जाओ, मैं भी जट से तयार हो के आता हूँ, खुश? अरुन की बात पर छितिश सच में कुश होता, हामी में सर हिलाता हूँ, तुरन बाहार निकल जाता है उसके जाते हैं अरुन सिगरट के पैकेट की तरफ ना हाथ पढ़ा देता है हैडी काका, हैडी काका, कहा है अब? हरिमन काका को आवाज लगाता हूँ, छितिश सोई की और भागता हूँ, ख्याद से तिश बाबा, हरिमन काका जानते थे छितिशू का नाम सही से, ना पुकार पाने से उन्हें हैरी कहता, इसे वे तुरन की उसकी पुकार पर उसके पास भागते हूए आते है कका जल्डी से नाश्टा लगाई है बढ़ो की तरह बे निर्देश देता है अभी तो बिटवत में नाश्टा किया था क्या फिर से भुख लगाई चलो अभी फिर से लगा देते हैं नाश्टा ओफु काका चिति छॉले से हतेली सर पर मारते हुए क्याता है मैं अपने भी नहीं चाचु के लिए बोल रहा हूँ ओ अच्छा हस्ते वे काका रसोई की और मुड़ जाते हैं अरे रुके तो काका मैं आपको बताता हूँ नाश्टे में क्या क्या लगाना है जूस मत रखना काका क्योंकि वो चाचु को बिल्कुल पसंद नहीं और हर्मान काका हस्ते वे चितिश की तरफ जुकते वे कहते हैं अरे बिटवा मुझे याँ पच्चिस परसो रहे हैं मैं सब की पसंद ना पसंद अच्छे से जानता हूँ पच्चिस सोचता हुआ चितिश उंगलियों में गिनता सोचता हुआ कहता है बताब टूप फईफ ये तो बहुत ताइम होता है मस्कुराते हैं हर्मान काका के सामने खड़ा चितिश नटकरबंद से सर्फ हुजाते हैं बाबा अपके स्कूल का टाइम हो गिया अब की एक मेट सुनीता आती वी छितिच को पुकारती वी कहती है जिसमें ध्यान आते हैं छितिच तुरंद कहता है परता है सुनीता आंटी मैं आज अपने चाचो के संग अपने स्कूल जाओंगा तब देखता हूँ मैं अपने सारे दोस को बताँगा कि मेरे चाचु कितने बैस्ट है शितिश के भूले पन में मौजूद सभी सर्वेंट हैं मुस्करा कर स्क्योड देखने लगते हैं भाषण के समाप्त होते पूरा हॉल टालियों की गरगड़ाहाट के साथ गूंजटा स्टेज में एक लंबी मेज के उस पार समाज के कई पतिस्ठिक लोगों के बीच भूमी और आज की मुख्य अतिती शहर के मेर मौजूद थी उसकर भूमी के चेहरे पे कुछ अलग ही शालिंता, सौमिता की आभा नजर आ रही थी हूमी के आखों में गरीमा युक्त चमक और सर पर आदरिश का पल्लू था और यही समाज में उसकी वास्तविक पहचान थी आज उसके द्वारा स्थापित बाल महिला सनक्षन संगठन की 25 वर्ष गार थी इसकी उपलक्ष में उसे सभी जरुवत मंदों को कपड़े और जोनी समान वितरत करने थे साथी नियूज वाले उसकी तस्वीर लेने को भरपूर दिल्चस्प नजर आ रहे थे यहीं भूमी की बहारी दुनिया थी जिसमें समाज के हिद के लिए काम में वे खुद को व्यस्त रखती जिसके चर्चे अक्सरा पारों की सुर्खियां बने रहते बेंतिक हां के हीलो से मिलने के बाद योगेश अपने नर्सिंग होम में था जब एकदम सदनाती ही वर्तिका उसके केबिन में घुसी तो उसकी हाँ से कॉफे का कब बस गिरते गिरते बचा योगेश अरे हाँ हाँ यहीं तो हो फिर इतना हरबडाते हुए आने की क्या जर्वत है योगेश थीरे से कब टेबल पर रखते वे वर्तिका को अपने सामने बैठते वे देखता है वर्तिका आई तो जैसे बहुत कुछ कहने पर अब बिलकुछ शांत बैठी दिवार को घूने लगी थी वैसे कल की पाटी बहुत मस्त रही तब तो आज क्रेनिक आने मुझे देर हो गई बाहर देखा अभी सो मरीज निप्टा कर जस्ट बैठा है हूँ और तब भी सो और लोग आदी बैठे में खैर कल बहुत बसा आया वो रेड वाली थी न उसमें क्या बात थी मेरे साथ सारी राट डांस करती रही और वो सिल्वा कला का स्लिट पहने थी उसने तो आज राट की अपनी पार्टी के लिए मुझे निवाइट कर लिया अपना तो पार्टी का बड़ा वाला चक्कर चलिया अरे हाँ उसका नाम तो पूछ ही नहीं चल आचरात पुछ लूगा अपने में डूबा खुश होता हुआ योगेश कुर्शी की पुष्ट से पीछ सताता हुआ वर्तिका की बुजी भी आँखो को देखता हुआ कहता है लग रहा है कल राट तुम्हारी तुम भी सोई नहीं वैसे लगता है तुम्हारा कल अरुण से चक्का चली गया तब तो तुम दोनों को ढूंता रहा मैं चाने कहां कायबो करते तुम दोनों बोलो दिल चस्पी से देखता हुआ योगेश को ज़्यादा ही मस्करा रहा था जबकि वर्तिका उसी बुझे अंदाज में धीरे से कहती है कल मैं जल्दी घर वापस चली गई थी ओ क्यों तो फिर अरुण अबकि रुआसी होती ही एकदम से उसके सामने खड़ी होती ही कहती है एक चीज पताओ मुझे कोई तुम्हें कोई खामे नजर आती है देखो मुझे ध्यान से देखो क्या मैं आकाशक नहीं हो वर्तिका के पूछते थोड़ा हिश्क चाते वे योगेश कहता है नहीं किस ने कहा कल उन सब लड़कियों में तुम्हारा जलबा भी कुछ कम नहीं था फिर क्यों अरुन मुझे नहीं देखता क्यों हुए मेरे इतना करीब जाने पर भी कुछ महसूस नहीं करता आखे क्यों योगेश कल उससे कुछ बात हुई क्या तुमारी भात करता तो ठीक था कुछ नहीं कहा बस मुझे से जैसे दूर ही भागता रहता है कहीं योगेश उसके जीवर में कोई और तो नहीं आ गई और हमें पता ही ना हो अचानक से उर्जीवी वे योगेश से पूछती है अर इस सौर प्रतिशलिस का जवाब नहीं में है कुछ भी ऐसा होता तो मुझे से चुपाने वाला नहीं था वो वैसे उसकी बात को इतना सीरिस लिनी की ज़रूद नहीं है यार हो सकता है कल उसका मोड ना हो तो आज जाकर मिल दो यार हम तीनों एक दूसरों को स्कूल समय से जानते हैं फिर भी तुम उसकी हर एक बात पर इतनी जल्दी रियक्ट कर लेती हो योगेश उस वक्त तो और इस वक्त में बहुत फरक है तुम शाय समझने ही नहीं चाहरे हो या समझ ही नहीं रहे जब सब कुछ हमारे बीस सिमिलर है तब बस उसकी एक हां के लिए मैं तरस रही हूँ जबकि मैं उसकी प्रती अपना सब समर्पर करने को तयार हूँ बस एक बार मिझे नजल भर कर देख तू ले आचा अचा अचा रुको मैं आज उससे बात करता हूँ और उसके दिल का सारा राज निकलवाता हूँ कि बस माजरा क्या है तब तक तुम आराम से घर जाओ मैं हूँ ना? ओके थैंक्स योगेश तुम कम से कम दोस्ती तो निभा रहे हो और उन तुम उससे बेगानों के तरह विवार करता है उसका ऐसा बिहेवर मुझसे हजम ही नहीं होता दोजवरी चल मारो यार और ये लोग खाओ कहता हूँ वह उसके हाथ में कोई गुलावी टैबलेट रखता हूँ कहता है ये क्या है? डाइजीन? हाँ? अरे अभी तुम नहीं तो कहा हजम नहीं होता कहता हूँ योगेश खुल कर हस पड़ा उसकी इस हरकत पर वर्तिका नाराज होती टैबलेट उसकी मेज पर वापस पटकती भी उठ जाती है उसे अब गुस्से में जाता हूँ देर योगेश पीछे से हसता हूँ कहता रहा अरी यार मसाग कर रहा था वर्तिका सुनो तो चली गए यार यार योगेश तुछ पर ये वस्ती किसे ना भारी पड़ जाएगी इसलिए बी सीरियस समझा ना खुद को समझाता वा योगेश टेबल पर रखी बेल बजा देता है अपने केबने बैठा आकाश बुरी तरह से पस्त हाव भाव के साथ अपने मुबाइल की स्क्रीन देख रहा था अभी वी जो कॉल डिसकनेक्ट हुई थी शायद उसी के कारूं उसके चेहरे के हाव भाव बदले हुए थे अब तुरंथी मुबाइल रखकर टेबल पर रखके इस्टुमेंट से कहीं कॉल लगाता है फोन तुरंथी उठा लिया जाता है और दूसी ओर से बहुत हल्गे भाव से पूछा जाता है हाँ कौने बे मैं बोल रहाँ इडियट ओ आकास्तर वो क्या है ना इसमें नंबर नहीं दिखता इतले पता ही नहीं चला कि किसका फोन आ गया नहीं तो आपकी आवाज तो मैं सपने भी बैचान लूँ अपनी बकवास बंद करो सुनो मुझे मेरी बात ध्यान से सुनो उस पच्छ ने मुझे अभी भी परशान कर रखा है और तुम अब तक उसका पता भी नहीं रगा सके आकर में तो मैं बोटियां किस बात की डालता हूँ आकाश पुरी तरह से ताथ पीस्ते वे कहता है कौन बिच सर जी वो सर वो सर वो स्टैला सर वो दो दिन की बस मौलत दे दीजे जिन्दा नहीं तो मुर्दा उसके आपके सामने पेश कर देंगे बरो सर रखो सर जी आपका काम कभी रुका है अबास से लग रहा था कि वे बहुत खुश होता हुआ कह रहा था जबकि आकाश के तेवर चढ़ते जा रहे थे रुका नहीं पर खराब जरूर करते हो काम अपकी कोई गरबर हुई ना तो मेरी कोली सीचे तुमारे उस सड़े हुए भेज़े को चीरती हुई निकलेगी समझे आरे सर जी ऐसा क्यों बोलते है अपन तो आपका गुलाम है बस आप देखते जाओ आपकी कोई गरबर नहीं होने देंगे ठीक है ऐसे ही होना चाहिए गुस्से में आखरी वाग के बोलता हुआ रिसीवर पटक देता है अकाश के रिसीवर रखते है वे गुंटा टैप आदमी अपने नजरों के सामने पंचर बनाते हुए दूसरे आदमी को आवास लगाता हुआ कहता है चल बे पंचर अपने काम पर लग जा ये सुनते वे आदमी जट से क्यों छोड कर खड़ा होता हुआ कहता है पताओ बोस किसको आणा है अब एक खास लेट के ढपकान हाँ तम उडाने भी लगा रहता है पता लगाना है उसका जिसकी तस्वीर दी थी तुझे समझे और जो तुने कोई गरवर की न तो याद रखना मेरी कोली सीधे तुम्हारे उस सड़े वे भीजे को चीर्टी भी निकलेगी समझे है बोस ये तुन नया वाला डालोग मारे हो हाँ नया है पत तुझ से शुरुवात करूँगा मैं चल हट में उसे इस तरह हड़काता है जिससे वे तुरन टायर उठाकर गाड़ी की ओर तेजी से भागने लगता है बहार से आते मेंका सीधे अपने कमरे में चली गई बहुत देर तर तक्या से मूठ हापे रोती रही पर घर के किसी वे सदद सिका उस पर ध्यान ही नहीं गया सभी अपने में मश्गूर रहते थे घर की नौकर चाकरों ने मेंका को रोते देखा पर किसी की हम्मत नहीं हुई उसके पास जाने की और ऐसा कोई पहली बार नहीं हुआ इस घर में हमेशा ही सबकी अपनी दुनिया होती जिसमें वे हमेशा ही व्यस्त नजर आते हैं बस वाशिक त्योहारो या घरेलो पार्टीज में सभी एक साथ इखटे होते वे यह घर को जोड़ने वाली श्रिंखला कमजोर हो चली थी दादा जी वे सीट खंशाम के चाचा जी थे और उनके माता पिता के बाद से उनका ध्यान रखते आ रहे थे और इस कारण नोंने कभी शादी में ही की थी बरिवार के बीच रहते हुए भी वे किसे सन्यासी की तरह रहते बस यह कारण ही था जो उनके पास रोजाना आता और ने सुबह एक बार जरूर अपने साथ बाहर सेर को ले जाता उसे दादा जी के साथ समय बिताना बहुत अच्छा लगता दादा जी भी उस पर पनी जान छेड़कते थे यही कारण था कि यह चार साल उन्होंने बस अरुन की इंतिजार में ही काट दिये हरुन काका से नहीं रहा गया तो वह दादा जी को मेनका के बारे में बता देते हैं यह सुनते विछड़ी टेकते मेनका की कमरे में चल देते हैं कौन है कहा न मुझे कुछ नहीं चाहिए मुझे किला छोड़ दू दर्वाजे की दस तक मैं इनका लेटे लेटे ही चीखती है मैं हूँ तेरा दादा बिटिया दर्वाजा तो खोल अब आज सुनते मैं इनका फूर्ती के साथ उठती है और दादा जी को सहारा देते हैं वे उन्हें अराम से अपने कबरे में बठाती ही कहती है आप सीडिया चड़ के उपर क्यों आए? मुझे बुलवा लिया होता आपको डॉक्टर ने सीडिया चड़ने से मना किया है न वे प्यार से उनका हाथ पकड़े हुए कहती है अरे डॉक्टर को तो काम ही है बात-बात पर मना करना वे बेड्रेस्ट को बोलेगा तो क्या मैं बिस्तर पर पड़ा रूँगा बड़े दिन से तुस्से मिलने की इच्छा दी ही सोचला आया तुझे तो अपने डादा जी की याद आती ही नहीं अच्छा हाँ पंच करनी छोड़ दिया था न अच्छा ही किया सब घर में रहते हैं तो हलचल बनी रहती है भले न मिले पर लगता है सब घर पर तो है अच्छा कालेज पड़ला तो पढ़ाई तो सम्हालनी पड़ती होगी न अभी परिक्षा चल रही होगी क्यों में इनका कहीं खोई हुई जमीन को घोर रही थी पर अन्भवी आँखोन ये जैसे उसकी मन का हाल सब समझ लिया था वे प्यार से उसका सर सहलाते हुए कहने लगे मन परिशान हुआ करे तो आजाया करो बिटिया और अगर लगे अपने दादा से कुछ मन का बाढ़ सकती हो तो कह दिया करो मन में युही रखने से मन भारी हो जाता है समझो घड़ा है न मन जो भड़ते भड़ते कभी कभी उफन ही पड़ता है में इनका चुक्चाप खामोशी सुई की बास सुनती रहे हुए इस खुटन से खुट को ही निकालना पड़ता है इस दिर जब लगे कुछ मन की बाढ़ सकती हो तो बाढ़ लिना चाहिए अच्छा होता है इससे मन दादा जी बात कुछ नहीं होती फिर भी कभी कभी मन इतना भरादा है कि आख अपनी आप भर जाती है मुझे यहां पख़ट खुटन महसूस होती है कहने को परिवार में सबी है पर किसी के पास आपस में कहने सुनने का वक्त ही नहीं मुझे तो लगता है इससे अच्छा तो मैं होस्टल में थी कम से कम लगता तो था कि मैं आज नवियों के बीच में हूँ दादाजी मेंका का दल समझ रहे थे और अच्छे से जानते थे इस घर की विथा को भी वे किसी मिर्क दिश्रा के पीछे सब भाग रहे थे और हासल कुछ भी नहीं है सोस्ते सोस्ते वे गहरी सांस भीदर लेते हैं मैंका आम उनकी गोद में सर रखे चुकचाप दो बूंद कालों से लुड़का देती है जुड़े रहे बेंतिहा की दुनिया से और सुनते रहे इश्क की सफर का इन नया आगास इस कहानी से जुड़े रहने के लिए इस चैनल को स्थक्राइब करना पिलकुल न भूले और कहानी पसंदाने पे लाइक करें और अपने मित्रों से ज़रूर साचा करें धन्यवाद